20 मार्च को देश भर में रंगभरी एकादशी मनाई गई खासतोर पर काशी में हर साल ये एकादशी बेहत धूंधाम से मनाई जाती है क्योंकि ऐसी मानिता है कि इस दिन विवहा के बाद पहली बार शिवजी पारवती जी को काशी लेकर आए थे रंगभरी एकादशी की दिन बाबा विश्विनात की नगरी होली की मस्ती में डूबी नजर आए बुद्वार को बनारस की गलियों में बाबा विश्विनात और माता गौरा के साथ भक्तों ने होली खेली करीब सो क्विंटल गुलाद से काशी विश्विनाद की सारी गलिया रंग गई लाकू भक्त बाबा की भक्ती और त्युहार की मस्ती में मस्त हो गई डमरू की डम डम और हर हर महादेव की जैगूश की बीच बनारस में होली खेली गई सभी रस्मों की अदाईगी की बाद बाबा विश्विनाद गौरा को लेकर सस्वराल चलें तो गलियों में उनके स्वागत में खड़े भक्तों ने गुलाल उड़ा कर उनके साथ होली खेली उसके बाद जैसे ही बाबा अपने प्रिये धाम काशी विश्विनाद दर्बार पहुचे वहाँ भी गौलाल का दौर चला इस आयोजन में लाखों भक्त शामिल हुए काशी में होली की शिरुवारत रंगभरी एकादशी से होती है इस उटसव से ही काशी में रंगोटसव का आगाज होता है और फिर पूरे छे दिन तक काशी में होली का दौर चलता है काशी विश्वनाद धाम में होली उटसव के लावा संगीत महुचसव का भी आयोजन हुआ हजारों भक्त उत्सव में रमेबस से नजर आये हर कोई शेव और होली के गीतों पर जूमता दिखा दरसल पौराडिक कथाओं के अनुसार रंगभरी एकादश्वी की दिन ही भगवान शिव माता पारवती को विवाह के बाद पहली बार काशी लेकर आये थे इस मौके पर भोलिनात ने अपने गड़ों के साथ रंग उलाल उडाते हुए खुशिया मनाई थी तभी से इस तरह की होली मनाने की परमपरा चली आ रही है ये पर्व खुशाल जीवन के लिए बहुत ही शुब माना जवाता है इसलिए काशी में रंगभरी एकादश्वी से होली का पर्व शुरू हो जाता है काशी के लावा वरंदवन से लेकर आयोध्या तक लोगों ने खूब होली खेली भक्त होली के रंगों में सराबोर दिखे रंगभरी एकादश्वी के बाद अब मतुरा वरंदवन में आज से फूलों की होली खेली जाएगी ब्रज शेत् प्रजाओं के अनुसार भगवान कृष्ण और राधा रानी और गोपियु संग फूलों वाली होली खेली थी तबी से इस होली का चलन बना हुआ है फूल वाली होली के दोरान भक्त फूलों और फूलों की प्राकर्तिक डाइस सबने रंगों के साथ त्योहार खेलते हैं व गेंदे के फूल की पंखुडिया बरसाते हैं इस दोरान लोग होली के गीत और भजन गाते हैं और नृत्ति भी करते हैं कैसी लगे आपको हमारी जानकारी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं बाकी धर्मिकर्मी से जुड़ी तमाम जानकारियों के लिए सबस्क्राइ और देखते रहें न्यूज नेशन स्तुति